नमस्कार, मैं हूं आपका दोस्त Dinesh Pathak और career mantra के इस एपिसोड में बात करने वाला हूं एक ऐसी बीमारी की जिस पर मामूली ध्यान दे दिया जाए तो आदमी का जीवन संवर सकता है और जरा सी चूक हो जाए तो जीवन बर्बाद होने में समय नहीं लगता। अब आप कहेंगे कि साहब ये बंदा बीमारी की बातें क्यों कर रहा है, इसका प्रतियोगी परीक्षाओं से क्या मतलब? मैं कहूंगा कि है। किसी भी परीक्षा में बाइपोलर डिसऑर्डर जैसी बीमारी पर सवाल आ सकते हैं, क्योंकि अब यह ऐसी बीमारी हो चुकी है जो समाज के बड़े तबके को प्रभावित कर रही है। ताजा मामला ओडिशा के स्वास्थ्य मंत्री नब किशोर दास की हत्या का है, जिसमें आरोपी ASI बाइपोलर डिसऑर्डर का मरीज है। जांच में इसका खुलासा हुआ। इस तरह यह रोग एक बार फिर से चर्चा में है। देश का संभवतः यह पहला मामला है जब इस गंभीर बीमारी से जूझ रहा व्यक्ति राज्य के प्रभावशाली मंत्री के सीने में सरकारी रिवॉल्वर से गोली उतार देता है। मैं पहले इस बीमारी से लड़कर जीवन में आगे बढ़ने वालों की कुछ प्रेरक कहानियों की चर्चा करूंगा। बाइपोलर डिसऑर्डर से पीड़ित एक व्यक्ति को सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद न्यायिक अधिकारी के रूप में नियुक्ति मिली। यह व्यक्ति परीक्षा पास कर चुका था, तब रोग सामने आया। मामला सर्वोच्च अदालत में पहुंचा। साल 2021 में सर्वोच्च अदालत ने एम्स के पैनल की रिपोर्ट के बाद अपना फैसला मरीज के पक्ष में सुनाया। मशहूर पॉप सिंगर हनी सिंह इसी रोग से लड़ते हुए अपने जज्बे और जुनून की बदौलत फिर इंडस्ट्री में लौट आए हैं। उनके फैंस के लिए अच्छी खबर है। एक्ट्रेस समा सिकंदर, पायल रोहतगी इस बीमारी से जूझ गईं और जीवन में आगे बढ़ रही हैं, प्रेरणा है। सुशांत सिंह राजपूत, परवीन बाबी जैसी कुछ दुखद कहानियां भी हैं जो तकलीफ पहुंचाते हैं। बाइपोलर डिसऑर्डर पर कुछ फिल्में और सीरियल्स भी बने हैं। हीरोइन फिल्म साल 2012 में आई थी। करीना कपूर माही अरोड़ा के किरदार निभा रही थी, जिसे बाइपोलर डिसऑर्डर था। फिल्म अपरिचित साल 2005 में आई थी। साउथ की इस फिल्म के हीरो थे विक्रम। वे रामानुज का किरदार निभा रहे थे, जिसे बाइपोलर डिसऑर्डर की समस्या थी। धनुष और श्रुति हसन की मूवी है थ्री। साल 2012 में यह फिल्म आई थी। इसमें धनुष इस बीमारी के शिकार थे और खुदकुशी कर लेते हैं। अमेरिकी थ्रिलर शो होमलैंड 2011 से 2020 तक चला। इसमें कैरी नाम की सीआईए एजेंट हैं जिसे बाइपोलर डिसऑर्डर है, खूब मशहूर हुआ। अब ये जान लेते हैं कि बाइपोलर डिसऑर्डर है क्या। मनोरोग चिकित्सक डॉक्टर देवाशीष शुक्ल के मुताबिक यह एक मानसिक बीमारी है। 6-7 महीने लगातार दवा से ठीक हो जाती है। इसके दो फेज होते हैं। मेनिक फेज, इसमें मरीज एक्सट्रीम बिहेव करता है, ऐसी चीजें करता है जिससे खुद को नुकसान पहुंचे। पेशेंट शराब और सिगरेट का ज्यादा इस्तेमाल करता है, रैश ड्राइविंग करने लगता है, उसका बिहेवियर रिस्की और डिस्ट्रक्टिव हो जाता है। दूसरा फेज है डिप्रेसिव फेज। मरीज हर समय दुखी महसूस करता है, किसी काम में मन नहीं लगता है, यहां तक कि अपनी पसंद की चीजें भी करना बंद कर देता है। बाइपोलर डिसऑर्डर के लक्षण क्या हैं? छोटी-छोटी बातों पर भड़क जाना, बहुत ज्यादा मूड स्विंग्स होना, शरीर में हमेशा कम एनर्जी महसूस करना, याद रखने में और ध्यान लगाने में दिक्कत होना, रोजमर्रा के काम में मन न लगना, बिला वजह आत्मग्लानि होना, खुद पर भरोसा न करना, नकारात्मक विचार आना। ये इनपुट हमने डॉक्टर देवाशीष शुक्ल जो वरिष्ठ मनोरोग चिकित्सक हैं उनसे लिए हैं।
अगर आपके आसपास या घर के किसी सदस्य को बाइपोलर डिसऑर्डर के लक्षण दिखें तो संभल कर बात करें। धमकाने से, ऊंची आवाज से, बुराई सुनने से या डांटने से ये ठीक नहीं होते, बल्कि गुस्सा बढ़ जाता है। ऐसा करने से बचें। जल्दी से जल्दी डॉक्टर से संपर्क करें। प्यार से समझाकर काउंसलिंग कराने जाने की सलाह दें। ऐसे लोगों को डॉक्टर के पास ले जाने में कई बार मुश्किल होती है, मगर आपके पास विकल्प नहीं है। पीड़ित को किसी बात के लिए चैलेंज न करें। प्रायः परिवार में लंबे समय से चल रहे विवाद या किसी ऐसी तनावपूर्ण स्थिति में आदमी शिकार हो जाता है। बचपन में कुछ ऐसी अनहोनी हुई हो जिसका मन पर बहुत गहरा असर पड़ा हो, ब्रेकअप, डाइवोर्स या किसी की मौत जैसी चीज़ों से भी मानसिक स्वास्थ्य पर असर पड़ता है और आदमी बाइपोलर डिसऑर्डर का शिकार हो जाता है। अल्कोहल, सिगरेट या दूसरी नशीली चीज़ों का ज़्यादा इस्तेमाल करने लगता है। किसी क्लोज रिलेटिव को बाइपोलर डिसऑर्डर है तो दूसरों को यह होने की आशंका बढ़ जाती है। बाइपोलर डिसऑर्डर बेहद गंभीर मानसिक बीमारी है। आत्महत्या में इसकी बड़ी भूमिका है, इसे हल्के में बिल्कुल न लें। दवाओं से बाइपोलर डिसऑर्डर को काबू में रखा जा सकता है, मगर यह पूरी तरह से ठीक नहीं किया जा सकता। उम्मीद करता हूं ये एपिसोड फ्रूटफुल रहा होगा। फिर मिलेंगे किसी और दिन किसी नए विषय को लेकर। नमस्कार।